उत्कट आसन पर एक वीडियो पहले बनाया जा चुका है। आज इस वीडियो में हम उत्कट आसन की दूसरी विधि का अभ्यास करेंगे। इसके अभ्यास के लिए अपने स्थान पर खड़े हो जाएंगे।
दोनों पैरों में दो से तीन उंगलियों का फासला देकर अपने स्थान पर सीधे खड़े हो जाएंगे। हाथों को बगल में रखेंगे इस प्रकार से। सामने से खींचते हुए दोनों हाथों को ऊपर की ओर लेकर जाएंगे। यहाँ पर बिल्कुल सीधा हाथों को नहीं करेंगे, इस प्रकार से तिरछी ओर हाथों को लेकर जाएंगे, कोहनियाँ सीधी। सांस को भरेंगे या सांस को भरते हुए हाथों को ऊपर लेकर जाएंगे। अब सांस को बाहर छोड़ते हुए अपने दोनों घुटनों को 90 डिग्री पर मोड़ेंगे इस प्रकार से और गर्दन ऊपर की ओर। शरीर को यहीं पर स्थिर करके रखेंगे। जितनी देर रुके हैं सांसों की गति सामान्य रूप से चलती रहे। सांस को भरेंगे, सांस बाहर छोड़ते हुए घुटने सीधे करते हुए हाथों को वापस नीचे ले आएंगे।
दो से लेकर चार बार तक इसका अभ्यास किया जा सकता है और प्रत्येक बार में 20-25 सेकंड से अभ्यास आरंभ करते हुए एक से डेढ़ मिनट तक इसका अभ्यास किया जा सकता है। अभ्यास की समय सीमा को धीरे-धीरे बढ़ाएंगे। अभ्यास के दौरान सारे दबाव को अनुभव करेंगे घुटनों के ऊपर और एड़ियों के ऊपर। इसके अभ्यास से तुरंत पहले ताड़ासन का अभ्यास करें और इसके बाद वृक्षासन का अभ्यास करें। अब यदि लाभ की चर्चा करें तो इसके अभ्यास से पिंडलियाँ और जंघाओं की मांसपेशियाँ बलवान, शक्तिशाली और ऊर्जावान बनती हैं। घुटने इसके अभ्यास से आजीवन स्वस्थ रहते हैं। मानसिक और शारीरिक स्थिरता बढ़ाने के लिए, एकाग्रता बढ़ाने के लिए इसका अभ्यास सकारात्मक प्रभाव डालता है। तंत्रिका तंत्र पर इसका अभ्यास सकारात्मक प्रभाव डालता है। पेट, पीठ, कमर, नितंब, इन अंगों के लिए भी इसका अभ्यास विशेष रूप से लाभ करता है। सावधानियों के रूप में कुछ बातों का ध्यान रखें। घुटनों में दर्द होने पर या घुटनों से संबंधित अन्य किसी समस्या या रोग उत्पन्न होने पर इसका अभ्यास ना करें और शारीरिक कमजोरी होने पर या चक्कर आने की स्थिति में भी इसका अभ्यास ना करें।
इसी प्रकार की और वीडियो नियमित रूप से देखने के लिए स्क्रीन पर दिख रहे लोगों पर दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें अपना स्नेह दें। धन्यवाद।